हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद है Farhana Baigh, जो कि इलाके कंडी के चंदोसा गांव से ताल्लुक़ रखने वाली है, जिन्होंने कल जो है KAS का एग्ज़ाम जो है वो क्वालिफाई किया है। आ, सबसे पहले हम आपको RNA की पूरी टीम की तरफ से मुबारकबाद पेश करते हैं।
जी शुक्रिया, खैर मुबारक।
तो आप जिस तरह से कल KAS का एग्ज़ाम जो है उसका उसके रिज़ल्ट सामने आए हैं, तो जब आपका रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर हुआ तो आपने उस वक़्त क्या महसूस किया?
आ, वो फीलिंग तो एक्सप्रेस नहीं कर सकती। मैं काफ़ी सालों से आ, इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रही थी और फाइनली वो जब चीज़ अचीव करते हो तो तब आप नम होते हो, तो आपको कोई फीलिंग्स नहीं होती। तो मैं वो फीलिंग एक्सप्रेस नहीं कर सकती कि तब मैंने आ, क्या फ़ील किया। इनफैक्ट मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, साथ में इमोशनल भी थी।
तो अगर हम बात करें आपकी स्कूलिंग के हवाले से, आपने आपकी इब्तिदाई तालीम कहाँ से आपने शुरू की है?
जी आ, मेरी जो स्कूलिंग हुई है वो चंदूसा के गवर्नमेंट हाई स्कूल से हुई है। मेरे पापा भी गवर्नमेंट टीचर रहे हुए हैं, तो मैंने यहीं चंदूसा के गवर्नमेंट स्कूल से ही आ, अपनी प्राइमरी एजुकेशन की है, हायर एजुकेशन इनफैक्ट मैंने ट्वेल्थ भी यहाँ के चंदूसा हायर सेकेंडरी से ही की है। तो उसके बाद वुमेंस कॉलेज बारामूला में मैंने एडमिशन ले लिया और उसके बाद मैं जम्मू यूनिवर्सिटी में चली गई, जहाँ से मैंने अपनी मास्टर्स कंप्लीट की।
तो चूँकि कल जब रिज़ल्ट सामने आया तो बहुत सारे बच्चे जो है वो क्वालिफाई नहीं करना नहीं कर सके, तो उनके लिए आपकी किस तरह की मैसेज रहेगी?
देखिए, मुझे नहीं लगता कि वो बच्चे क्वालिफाई नहीं कर पाए, वो यहाँ तक पहुँचे हैं, मुझे लगता है ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है। मैं काफ़ी टाइम से इस एग्ज़ाम में हूँ, तो मुझे नहीं लगता कि फाइनल लिस्ट में आना, हाँ ठीक है आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, आप एक फील्ड में जाते हो, लेकिन यहाँ तक पहुँचना, इंटरव्यू तक की कॉल आना, मुझे नहीं लगता कि उन्होंने क्वालिफाई नहीं किया, उन्होंने यहाँ तक पहुँचे तो वो बहुत बड़ी अचीवमेंट है। हाँ, बहुत टाइम लगता है, मेरे साथ भी ऐसी बहुत बार हुआ है। इनफैक्ट मेरा अभी भी ये मन नहीं हो रहा था कि मैं ऐसे स्पीच दूँ, बोलूँ, क्योंकि मैंने ये सारी चीज़ें फेस की हुई हैं और मुझे पता है कि आप एक स्टेज से यहाँ तक पहुँचना और यहाँ से वापस गिरना आपको बहुत ज़्यादा फील होता है। तो मैं उनके लिए यही बोलूँगी कि जैसे मैंने बहुत साल दिए हुए हैं, मेरा कोई एक दो साल नहीं है, मैं बहुत सालों से तैयारी कर रही हूँ और बहुत बार गिरी भी हूँ। तो मुझे लगता है कि आपको तैयारी करनी रहने करते रहने चाहिए और एक डेडिकेशन और मोटिवेशन के साथ आगे बढ़ता रहना चाहिए। फेलियर और सक्सेस आपकी लाइफ में है, कभी आपको फेलियर मिलेगा, कभी सक्सेस मिलेगा। तो इंशाल्लाह उम्मीद रखें कि अगर आप तैयारी करते जा रहे हैं तो फाइनली मिल जाएगा, क्योंकि मुझे अपने साथ ऐसा ही फील हुआ। मैं काफ़ी सालों से इस चीज़ के पीछे थी, तो फाइनली आज मुझे वो चीज़ मिली है। तो मैं यही बिलीव करती हूँ कि आगे भी बाकी जो बच्चे हैं इंशाल्लाह उनको भी ये ज़रूर मिली।
तो पिछले साल की अगर हम बात करें तो आपके जो भाई हैं यासिर फ़ारूक तो उन्होंने भी है उन्होंने भी इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया है। तो बैक टू बैक अगर हम बात करें इस घराने से तो जो है एक अच्छे ऑफिसर हम मान लें कि वो निकल कर सामने आ रहे हैं तो क्या कहना चाहेंगे आप?
बहुत ज़्यादा खुशी है। हम दोनों भाई बहन साथ में इनफैक्ट मैं पहले तैयारी कर रही थी, उसने मेरे बाद इस फ़ील्ड मतलब वो तैयारी करने लगा तो माशाअल्लाह उसका लास्ट ईयर हो गया, तब भी बहुत ज़्यादा खुश थे। इस साल मेरा हो गया तो ऑब्वियस है घर में दो बच्चे दो बच्चों का क्वालिफाई होना तो ऑब्वियस है ये तो बहुत खुशी की
हर किसी कामयाबी के पीछे किसी ना किसी का हाथ होता है तो आपकी कामयाबी के पीछे किसका हाथ ज़्यादा रहा है?
हम्म हम्म। देखिए सब की
इसमें किसने आप किसने आपको ज़्यादा सपोर्ट किया है?
देखिए सब का होता है कि फैमिली की सपोर्ट तो होती ही होती है, तो मैं सोचती हूँ फैमिली की सपोर्ट तो है ही है, साथ में मेरे भाई बहनें वो तो हैं ही, खासकर जो जिन भाई का हुआ है तो वो मुझे हमेशा से सपोर्ट करते हैं। तो लेकिन मैं फैमिली को छोड़ के अगर मैं किसी का नाम लेना चाहूँगी तो वो शहनवाज सर बुखारी सर है, जो कि आईसीपी के ये हेड हैं। मैं आईसीपी श्रीनगर राजबाग में रही हूँ और उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। और उसके बाद मेरी दो फ्रेंड्स हैं जिनकी बहुत ज़्यादा हेल्प मुझे मिली है मेरी मेंस प्रिपरेशन में। और मुझे लगता है कि आपका जो इन्वायरमेंट है जहाँ आप रह रहे हो तो वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। तो मुझे लगता है मेरी अगर मैं हेल्प की बात बात करूँ तो मुझे लगता है हर उस बंदे ने मेरी हेल्प की है जो मेरे साथ था।
आज खुशी का माहौल है आपने कुछ फ्रेंड्स के बारे में ज़िक्र की है क्या आप उनका नाम भी लेना चाहेंगी?
जी। जी ज़रूर, मेरी दो बहुत अच्छी फ्रेंड्स हैं फ़िज़ा और रक्षान। लास्ट ईयर रक्षान का KAS qualify हुआ और अभी फ़िज़ा और मेरा हम दोनों का साथ में क्वालिफाई हुआ। हम तीनों साथ में पढ़ते थे और माशाअल्लाह हम तीनों ही आज KAS.
आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने RNA में अपना कीमती वक्त फ़राहम किया।
Thank you thank you आप यहाँ आए उसके लिए भी शुक्रिया।